न सुपजेक में शेट नमबर फाइ़ पार्ट त्री तु स्टूडेंट्स आजाँ यह पार्ट में क्या स्टडी करेंगे straight line and curve line what meaning of straight line यानि कि जो line इसे शीदी जा रही है straight में जा रही है उसे कौन से line कहेंगे हम straight line जो line इसे curve यानि कि circle जिसे shape में हो उसे कौन से line कहेंगे हम curve line तो students आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे देखो straight lining ही है सारी जग और कौन से shape बन रहा है प्लस जीसे sign बन रहे है बन रहे है ना यहाँ पर भी प्लस जीसे sign ही हमें picture दीख रहा है लेकिन कौन से shape है curve shape में है यानि कि यह देखो circle जीसे shape है यानि कि curve shape यानि कि students आप लोग देख सकते हो यह कौन से line है स्ट्रेट लाइन यह कौन सी लाइन है काव लाइन ओके स्टूडन्स तो यहाँ पर हम देखेंगे प्रैक्टिस करेंगे क्या दिया है observe the line in the following shape and tick whether they are straight or cold हमें pictures देखना है वो निचे लिखा है कि स्ट्रेट लाइन है कि काव लाइन वहाँ पर हमें क्या करना है tick करना है okay students तो first shape कौन शाह है yes square कौन शाह shape है square तो यह square shape में आप लोग देख सकते हो कि straight lining ही ही है lining ही है यानि कि यहाँ पर कहाँ पर tick करेंगे हम straight line में क्योंकि इसमें curve shape नहीं है then next circle circle किसमें आएगा straight में या फिर curve में yes यह कौन सा shape है curve shape then next triangle तो triangle में देखो straight lining ही दीख रही है यानि कि यह कौन सा shape में आएगा straight then यह कौन सा shape है oval oval shape किसमें आता है curve shape में यानि कि हम curve में tick करेंगे then next diamond shape तो कैसी वहाँ पर देखो lining ही है कि curve shape है straight lining यानि कि हम यहाँ पर tick करेंगे okay then next exercise join A to B B to C and C to D using straight line यानि कि A से D तक हमें join करना है वो कैसे करना है straight line में करना है okay students तो चला हूं करते A to B B to C and C to D देखो हमने straight line कर दी है students yes then next information क्या दी है then join E to F F to G and G to H using a curve line तो हमें कौन से line करने है ये चारो points को join करने के लिए curve line तो चला students curve line करते E to F F to G and G to H तो ये हो गई हमारे curve line okay students then next information complete the following pictures by drawing straight or curve lines after that color the figure to make them beautiful तो देखो ये dots dots दोर्स दोर्स दी line दी है ना students को उपर आपको क्या करना है जो shape दी है वो shape आपको trace करना है और उसमें क्या करना है फिर बाद में fill up करोगे क्या करोगे आप लोग students fill up करेंगे हम लोग तो first ये देखो eyes दी है तो वहाँ पे curve line जे शर्षेप है कौन शर्षेप है curve line तो चलो हम लोग start करते हैं कि line के ओपर line trace करते हैं तो students आपको वेसे ही अच्छे से करने हैं कि out ना जाए इसे line के ओपर ही line आनी चाहिए फिर बाद में क्या करोगे आप लोग जेसे आपको जो भी color आपको पसंद है अच्छे लगते है वो color आप लोग क्या करोगे fill up करोगे तो ये हमारी eyes जो हो गई है then next क्या है kite तो वो हम trace करेंगे students kite भी हमारी trace हो गई है तो फिर आप लोग kite में भी अच्छे से color fill up करना ओके then next one कुंसा picture है butterfly तो चला butterfly को भी हम trace कर देते lying के उपर ही हम lying करेंगे okay students अच्छे स्टूड़न्स ये हमारा trace प्रेस हो गया है और आपको फिर क्या करना इसमें color fill up करने Okay students, then next, fun activities, देखो, यहां पर देखो, क्या दिख रहा है आपको, हेलिकॉप्टर जी सा प्लेन दिख रहा है, and then train, तो आपको क्या करना है, एक sheet लेनी है, और इस shape आपको अच्छे से, cut करके फिर match करना है, और इस आपको, pictures आपको बनाना है, और इसके उपर आपको क्या करना ह है, फिर color करना है, okay students, then next देखेंगे हम लोग, tick the object and match the shape show on the left, यानि कि आपको यहां जो pictures दीख रहा है, वहां पर आपको match करना है, तो देखो, first dark line में जो pictures है, वो हमें other picture में देखना है, okay, first क्या है, cube, यानि कि circle जैसा ही होता है, यह solid shape कहते हैं, इसे क्या कहते हैं हम लोग, solid shape, तो यह solid shape है, वैसा कहां पर है, tube जैसा shape, this one, तो यहां पर हम क्या कर देंगे, tick कर देंगे, okay students, then next, spear, यानि कि circle जैसा shape, plain shape यानि कि circle, and solid shape यानि कि spear, तो यह circle जैसा shape कहां पर है, यह रहा, this one भी है और this one भी है okay students then next cubet cubet यानि की rectangle जैशा shape cubet यानि की rectangle plain shape में उसे rectangle कहते हैं solid shape यानि की cubet तो cubet कहाँ पे दिख रहा है हमको यह रहा box जैसा दिख रहा है वो कुंशा shape है cubet then next cone cone यानि की triangle shape यानि की plane shape में उसे हम कौन कहते है and shoulder shape में, sorry, plane shape में उसे triangle कहते है and then shoulder shape में क्या कहेंगे उसे? कौन, तो where is con gesture shape? This one, कौन ही दिया है? Do you like everyone? Yes, me also. Then last one, cylinder shape cylinder shape यानि की over shape यानि की straight line भी आती है उसमें और curve line भी आती है तो cylinder जैसा shape कहाँ पर है? यह ही रहा, gift box दे है वो कैसा shape है? Cylinder shape Okay, students यह हमारी activities यहाँ पर fun activity complete होती है Then next activity देखते है Match the shape with the object Match the shape with your object is Look alike in each row And draw the shape around the object जैसा हमें safe first line में दिया है वेशा safe हमें solid में find करना है और वेशा हमें बार की side हमें object draw करना है तो first देखो हमने डंग करके दिया है कि यह triangle shape है को triangle gesture shape कहाँ पर है? यह रहा, cap है ना, बद्दे cap तो देखो वहाँ पर हमने triangle gesture shape draw किया है किया है? The next one है square shape तो square shape है वो कहाँ पर है square shape? यह या फिर यह Yes, first one square gesture shape है उसके ओपर हम क्या करेंगे? square shape ऐसे draw करेंगे Okay, student Then next, circle तो circle कहाँ पर दिख रहा है? यह रही watch तो उसके ओपर भी हम क्या करेंगे? circle Then next, rectangle shape तो rectangle shape कहाँ पर दिख रहा है? यह रही bag है, वो कैसी है? rectangle तो यहाँ पर हम rectangle draw करेंगे Then next, oval shape तो oval shape कहाँ पर है? this one, this one या फिख दिख वान? Yes, यह एक है, वो कैसा है? oval shape है Okay, students तो यह oval shape हमने यहाँ पर draw कर दिया है तो यह भी activity हमारी complete Then next one है rolling and sleeping rolling यानि कि कोई भी चीज हम match पर या फिर कहीं पर रखें तो वो क्या हो जाएगी? roll हो जाएगी यानि कि one type of मैं आपको देती हूँ कि यह chalk stick है तो chalk stick क्या होती है? rolling है sliding है नई, sliding यानि कि यह यहाँ पर मैंने scale रखी है तो यह scale ऐसी रहेगी मैं उसे नीचे से slide करवाँगी तो ही वो जाएगी otherwise वो जाएगी नए you understand student? rolling यानि कि next example है यह pencil तो यह pencil रोल करते हैं इसे नीचे आ सकती है यानि कि rolling and then sliding यानि कि उससे हमें क्या करना पड़ता है? ऐसे push करना पड़ता है तो फिर बाद में sliding हो शकती है तो first देखो यह boy है तो वो बोल से खेल रहा है तो बोल तो क्या होता है? rolling है कौनसा example है यह? rolling and then books है वो sliding क्योंकि उससे हम slide करेंगे तू ही वो दूसरी जगा जहाँ पाएगी otherwise वो जहाँ पे है वहीं पे रहेंगी यहां पे देखो drum दिया है तो drum कौनसा है? rolling का example है and then हम लोग कहीं पे जाते हैं slide करते हैं तो हम push करते हैं फिर उसके बाद ही हम slide कर पाते otherwise वैसे हम directly नहीं की सकते तो यह देखो rolling and then यह sliding फिर हम यहां पे बहुत सारी चीज़े दी है तो चीज़ कों में क्या करना है? देखना है कि rolling है फिर यह sliding है या फिर roll and sliding दोनों है, ओके? तो information क्या दी है? Do the following objects roll or slide write R in the boxes of the object to the roll जो चीज़ roll हो सकते है वहां वो box में क्या लिखेंगे? R and S for the object that's slide यानि कि slide हो सकते हैं उसे क्या कहेंगे and S for the object that roll and slide both यानि कि slide भी हो सकती है and roll भी हो सकता है तो वहां पर हम क्या लिखेंगे? S और R दोनों लिखेंगे तो first क्या है? book, तो book क्या है? slide ही होती है only उसे push करना पड़ता है यानि कि हम लिखेंगे यहां पर slide का S then next कौन सा है? ready is carrot है carrot क्या है? वो circle है यानि कि वो roll होगा तो यहां पर हम क्या लिखेंगे? R लिखेंगे then next यह क्या है? egg है तो एक क्या है? slide या फिर roll यानि कि वो slide roll है क्या है वो roll यानि कि वो direct वहां से वहां से rolling करता है यानि कि हम R लिखेंगे then next ये क्या है bag है तो bag क्या है slide या फिर roll yes, slide तो क्या लिखेंगे हम लोग yes and then ये क्या है pencil तो pencil भी क्या है roll की slide तो pencil भी क्या है roll यानि के हम लिखेंगे R then क्या है ये tomato तो tomato एक जगा वे से ही stop हो सकता है फिर हम उसे boost करेंगे तो क्या होगा वो rolling भी होगा then slide भी होगा यानि के हम लिखेंगे rolling and sliding का S and R दोनो okay students तो आप सबको अच्छे से समझ में आ गया क्या study किया है हमने आज shape straight line curve line and rolling and sliding तो यहाँ पे हमारा chapter complete होता है okay students thank you